बच्चों, कोविड महामारी से बचने के लिए केवल आपने अपना मुंह और नाक ही नहीं मास्क से ढकना है, पर आपके मित्रों, जान पहचान के लोगों जिनको इसके बारे में नहीं पता है, उनको भी बताना है और उन्हें भी मास्क पहनने के लिए कहना है। यदि वह हाथ धोने की महिमा नहीं जानते तो उन्हें अब तक आप बताएं कि कैसे हाथ धोने से हम कीटाणु रहित हो सकते हैं और यह चीज़ आपने औरों को भी बतानी है। और अगर कोई आपसे दूरी नहीं रख रहा है तो उसे दूरी रखने को कहें। इन बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है।
Good morning children. Have a cheerful day. I am your nursery teacher Mrs. Chandana Madan. Babies, ये जो आप देख रहे हैं अल्फ़ाबेट, ये सारे कर्सिव अल्फ़ाबेट आप बहुत अच्छे से अब लिखना सीख गए हैं और इनकी प्रैक्टिस करते जाइएगा।
Children, first today I will tell you about cursive N. बच्चों, आज मैं आपको सबसे पहले कर्सिव एन के बारे में बताऊंगी।
This is cursive N. यह कर्सिव एन है। बच्चों, अब मैं आपको कुछ पिक्चर्स दिखाऊंगी, उनका नाम कर्सिव एन से शुरू होता है, जैसे
नेट यानी जाल, nurse.
Children, I will explain you how to write cursive N on the blackboard. बच्चों, अब मैं आपको शामपट पर कर्सिव एन लिखना सिखाऊंगी। Cursive N starts from the lower blue line. Move up while making a slanting line. Touch the upper blue line. Turn. Come down. Touch the lower blue line. Go up again. Turn. Now make a hump and a tail like this. Cursive N नीचे वाली नीली रेखा से शुरू होता है। एक तिरछी रेखा ऊपर वाली नीली रेखा तक बनाएं, फिर मुड़ें और नीचे वाली नीली रेखा तक आएं। अब फिर से ऊपर जाएं, मुड़ें और एक हम व एक पूंछ इस तरीके से बनाएं और रुकें। Children, cursive N starts from the lower blue line. Move up while making a slanting line. Turn, come down and touch the lower blue line. Go up again, turn. Now make a hump and a tail like this.
कर्सिव एन नीचे वाली नीली रेखा से शुरू होता है। एक तिरछी रेखा ऊपर वाली नीली रेखा तक बनाएं, फिर मुड़ें और नीचे वाली नीली रेखा तक आएं। अब फिर से ऊपर जाएं, मुड़ें और एक हम्प व एक पूंछ इस तरीके से बनाएं और रुकें।
Children, this is the sample work to be done in your four line English notebook. बच्चों, यह आपके लिए कार्य करने का नमूना है जो कि आपने चार रेखाओं वाली इंग्लिश नोटबुक में करना है। Cursive N starts from the lower blue line. Move up while making a slanting line. Touch the upper blue line. Turn, come down, touch the lower blue line. Move up again, turn. Now make a hump and a tail like this. Cursive N नीचे वाली नीली रेखा से शुरू होता है। एक तिरछी रेखा ऊपर वाली नीली रेखा तक बनाएं, फिर मुड़ें और नीचे वाली नीली रेखा तक आएं। अब फिर से ऊपर जाएं, मुड़ें, उसके बाद एक हम्प और एक पूंछ इस तरीके से बनाएं और रुकें। Children, cursive N starts from the lower blue line. Move up while making a slanting line. Touch the upper blue line. Turn, come down and touch the lower blue line. Move up again, turn. Now make a hump and a tail like this. जो कर्सिव एन नीचे वाली नीली रेखा से शुरू होता है। एक तिरछी रेखा ऊपर वाली नीली रेखा तक बनाएं, फिर मुड़ें और नीचे वाली नीली रेखा तक आएं। अब फिर से ऊपर जाएं, मुड़ें, उसके बाद एक हम्प और एक पूंछ इस तरीके से बनाएं और रुकें।
Now I will tell you about cursive M. बच्चों, अब मैं आपको कर्सिव एम के बारे में बताऊंगी। Children, this is cursive M. बच्चों, यह कर्सिव एम है। बच्चों, अब जो मैं आपको पिक्चर्स दिखाने जा रही हूँ उनका नाम कर्सिव एम से शुरू हो रहा है। जैसे मशरूम्स जो ज़्यादातर सफ़ेद रंग के होते हैं। Mug. Children, now I will explain you how to write cursive M on the blackboard. बच्चों, अब मैं आपको श्यामपट्ट पर कर्सिव एम लिखना सिखाऊंगी।
Cursive M starts from the lower blue line. Move up while making a slanting line. Touch the upper blue line. Turn, come down, touch the lower blue line. Go up again. Turn. Now make two humps. One hump, another hump and a tail like this. Cursive M नीचे वाली नीली रेखा से शुरू होता है। एक तिरछी रेखा ऊपर वाली नीली रेखा तक बनाएं, फिर मुड़ें और नीचे वाली नीली रेखा तक आएं। अब फिर से ऊपर जाएं, मुड़ें और दो हम्प, पहला हम्प, दूसरा हम्प और एक पूंछ इस तरीके से बनाएं और रुकें। Children, cursive M starts from the lower blue line. Move up while making a slanting line. Touch the upper blue line. Turn, come down, touch the lower blue line. Go up again, turn. Now make two humps, one hump, another hump and a tail like this. Cursive M नीचे वाली नीली रेखा से शुरू होता है। एक तिरछी रेखा ऊपर वाली नीली रेखा तक बनाएं, फिर मुड़ें और नीचे वाली नीली रेखा तक आएं। अब फिर से ऊपर जाएं, मुड़ें और दो हम्प, पहला हम्प, दूसरा हम्प और एक पूंछ इस तरीके से बनाएं और रुकें।
Children, this is the sample work to be done in your four-lined English notebook. बच्चों, यह आपके लिए कार्य करने का नमूना है जो कि आपने अपनी चार रेखाओं वाली इंग्लिश नोटबुक में करना है।
Children, cursive M also starts from the lower blue line. Move up while making a slanting line. Touch the upper blue line. Turn, come down, touch the lower blue line. Move up again, turn. Now make two humps.
One hump, another hump and a tail like this. बच्चों, कर्सिव एन की तरह कर्सिव एम भी नीचे वाली नीली रेखा से शुरू होता है। सबसे पहले एक तिरछी रेखा ऊपर वाली नीली रेखा तक बनाएं, फिर मुड़ें और नीचे वाली नीली रेखा तक आएं। अब फिर से ऊपर जाएं, मुड़ें और उसके बाद दो हम्प इस तरीके से बनाएं। पहला हम्प और ये दूसरा हम्प और उसके बाद एक पूंछ इस तरीके से और रुकें। Children, I am writing cursive M again. Cursive M starts from the lower blue line. Move up while making a slanting line. Touch the upper blue line. Turn, come down and touch the lower blue line. Move up again, turn and make two humps like this. One hump, another hump and a tail. बच्चों, अब एक बार फिर से ध्यान से देखिए कि कर्सिव एम कैसे लिखते हैं। कर्सिव एम नीचे वाली नीली रेखा से शुरू होता है। सबसे पहले एक तिरछी रेखा ऊपर वाली नीली रेखा तक बनाएं, फिर मुड़ें और नीचे वाली नीली रेखा तक आएं। अब फिर से ऊपर जाएं, मुड़ें और उसके बाद दो हम्प इस तरीके से बनाएं। पहला हम्प, दूसरा हम्प और उसके बाद एक पूंछ। Children, this is the way you have to complete the exercise of writing cursive N and cursive M in your four-lined English notebook. बच्चों, इस तरीके से आपने अपनी चार रेखाओं वाली इंग्लिश नोटबुक में कर्सिव एन और कर्सिव एम लिखने का कार्य पूरा करना है।
Thank you children. Bye bye.